हलो इस्टुएंट अब आप घर बैठे एटुजेट कम्पेटर का नॉलज ले सकते वह भी सरकुंदन के साथ तो सो इस्टुएंट चलिए आज का क्लासेस हम लोग शुरू करते हैं चलिए लेट्स स्टुएंट अज हम आपके लिए लेकर क्या हुए है और चलिए स्टुएंट फटाफट कम्पेटर सेखते हैं कंप्यूटर कुंदन कुमार के साथ यूट्यूब फ्री बेसिक कंप्यूटर क्लासेस में हम आपको बताना चाहेंगे आपको रेगुलर वीडियो चाहि सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाएए आपको पर डे एक नोटिफिकेशन जाएगा और उसका आप ले सकते हैं चलिंग आज हम आपके लिए लेकर क्या हुआ है इन सभी चीजों के बारे में हम लोग बहुत ही तरीके से सिखेंगे जैसा कि आप पढ़ चुके ह हैं कमपुटर हाड़्वेर के भांत इन ह हाड़िए कक ऐसे नीर्दे साफ्ट्यर का अनुफवेर सूचनाओं का एक ऐसा समुन होता है जिसके अनुसार computer कार ही करता है computer विहिन computer के ऐसे हवाई जहाज के समान है इसका चालक ही ना हो computer पर किसी भी कार को करने के लिए उससे संबंदित software को computer पर संस्थापित करना पड़ता है यानि install करना पड़ता है hardware को तो हम छू सकते हैं software को चू नहीं सकते और उसके बाद प्रिक्रियाओं के अधार होते हैं जैसे software जो है दो तरह के होते हैं system software और application software यहां पर एक बार हम आपको फिर से बताना चाहेंगे hardware ठीक है hardware को तो हम छू सकते हैं परन्तु software को छू नहीं सकते यह चीज़ आप अपने दिमाग में सेट रखिएगा आए हम लोग system software के बारे में जानते हैं यह हमें computer पर कार करने के अनुमती देता है यह ऐसे software होते हैं जो computer पर अन यूटिलीटी प्रोग्राम के साथ कार करने की सुविधा प्रदान करता है एक प्रकार सिया hardware और application software के बीच का मद्यास्ता अस्थापित करता है MS Word, DOS, Windows, Unix आदी system software के उधारन है इस पर आपको पता होगा कि अभी Windows 10 हमारे latest operating system है उसके बाद यह हमारे application software जो अरड़ी computers में रहता नहीं है उसको हम लोगों को computers में install करना पड़ता है जो हम लोग उसके तुरू अपना कारी कर पाते हैं यह ऐसे विसिस्ट कार करते हैं जिने computer के परियोग का अंतिम पढ़ना माना जा सकता है application software की अभी रचना विसिस्ट कारियों के निशाप आदन के लिए ही की गई है word processing जैसे है database management है उसके बाद financial accounting है अनेक कारियों के लिए software का परियोग किया जाता है दूसरे सब्दों में यह कर सकते हैं कि system software computer के लिए हवाई जहाज में परियोग इंधन की तरह कारी करता है और application software जहाज के पाइलट की तरह क्लियर समझ में तो आ गई होगी इस तुरू इन आपको उप्रियोग्त दो software अब यह है system software इसके बारे में थोड़ा से student आप लोग यह हम आपको बताना चाहेंगे कि यह वीडियो बहुत ही आप लोगों के लिए कारगर होगा और यह लास्ट वीडियो तक देखके जाएगा आपको बिल्कुल मजाएगा और कुछ सीखेंगे भी आप system software computer के को control करता है system software ना हो तो computer बेकार है हमारे माध्यम से इसलिए computer में system software को होना बहुत ही जरूरी है इनके त्वीन मुख कार होते हैं यह system से संबंदित स्रोरतों जैसे memory, peripheral उपकरन, monitor आदी के साथ कार करने की सुविधा देता है दुसरा है point भंडारन उपकरनों जैसे floppy disk, hard disk, compact disk आदी के साथ समाने वे बनाते हैं hardware की तुरूटियां को सुधारते हैं और data खोज जाने के इस्तितिम उसे ठीक भी करते हैं यह तीनों point है इसको आप अपने copy में note करेंगे और याद करेंगे clear strength आईए PC computer के अधिकतर Unix, ManyTalks, Amos DOS, Windows आधी system software के परियोग किया जाते हैं और यह है utility program utility program एक लगू प्रोग्राम या अनेक लगू प्रोग्रामों के सम्मूगों को फैरते हैं जो अतिरिक्त सेमाओं द्वारा operating system की मदद करता है यह program एक संसोधन एडिटर डिवीगर की तरह कार्य करता है जैसे PC tools और not any utilities और सामन टेक्नलोजी वा सेंट्रल प्रोग्रामों करते हैं यह लगू प्रोग्राम करते हैं उसके बाद यह application जो आप देख रहे हैं यह दुनिया का number one software है ऐसी कोई computer नहीं है जिसमें यह software लोड ना हो यह आप सो स्टुडेंट वर्ड एक्सल और पाबर पॉइंट सीख लेंगे तो आपको एक official government data entry operator का work आपको मिल जाएगा क्लियर हम आपको अपने अस्तर से बता दिये आए अब जानते हैं कुछ software computer program computer चालक की मदद करने के लिए बनाया जाते हैं यह ऐसे विसेश्कार करते हैं जिने computer के प्रियोग का अंति बढ़ना माना जा सकता है application software की अभी संरचना विशिष्ट कारियों के निस्पात के लिए की गई है वैज्यानिक अभी लेखन यानि scientific research लेखा जोखा word processing यानि word processing तिथर अनुप्रियोगों की सेवा का प्रियोग करते हैं कुछ परचली अप्लिकेशन सॉप्वेर भी है जैसे वर्ट प्रोसेशर और database management web browser इमेज एडिटर यह सब सारे software बहुत ही फ्रेमस है और यह है database software जो यह तो इसका तो कमाल ही नहीं है तो जगजब का चीज़े जितने भी सारे आपके अफिशल वर्क होते है database software पर ही काम होता है तो इस software की मदद से computer में बहुत सारा डाटा विवस्तित रूप से संक्रित किया जाता है या डाटा टेक्स्ट चेत्र आपड़ों या अन किसी भी रूप का हो सकता है आज database software बहुत ही परसीद हो चुके हैं अनेक छेत्रों में उन सरकारी आंकड़े भी database की मदद से जाना जाता है तक असानी से पहुंच जाते हैं पहला database system जो है सबसे पहले IBM ने बनाए computer के लिए विक्सित किया था database भी एक processing यह प्रोग्रामिंग भासा ही है अता इनकी फाइलों को सब जगह सुक्रित किया कर लिया जाता है database का एक अच् सब्सक्राइब कर देता है आज देख रहें कोई भी तरह के documentation है प्रिंट करना हो तो वर्ड है सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकन जरूर दबाईए स्टुएंट हम आपको बोलेंगे बेल आइकन दबादिए सब्सक्राइब करके उसके बाद आपको हमेशा और अच्छे लंबे तक आपको वीडियो मिलते रहेगा बलकि इस software में उनकी मुद्रित प्रती निकालने से पूर्व अशुद्या को समाप्त करने की सुविधा भी है यह विसेवस्तु में लेखन सैली में प्रिविश्टी विन्यास में उचित परिवरतन कर सकता है इस software के दौरा अनिक प्रतिया मुद्रित की जा सकती है टाइप की हुई समागरी फ्लॉपी हाट डेक संचित किये वी जा सकते हूं उसमें डाटा स्टोर कर दी जाती है वर्ड प्रसेसिंग पैकेज डॉस विंडो दोनों परकार के ऑप्रेटिक सिस्ट आधी विंडो पर इसर में उपलब्द वर्ड प्रसेसिंग सॉफ्टियर यह फेमस सॉफ्टियर है और यह है स्पैट सीट यह तो कमाल की चीज़े है इसको आप नहीं सीखे तो फिर क्या सीखे कम्प्यूटर में एक्सल सीखना इस पैट सीट पे वर्क करना यह आपका इस पैट सीट प्रोग्राम में समाप्त डाटा इस पैट सीट पर ही बनता है एक इस पैट सीट कई पंक्तियों से मिलकर बनी होती है जिने पंक्ति वह कॉलम रो कॉलम कहते हैं हर पंक्ति में अनेक सेल होते हैं जिनके टेक्स्ट आंकड़े फर्मूले में लिखे जाते हैं इन सेलों में गन्ना भी कर सकते हैं इस स्पर्ट सेट में 55,536 पंक्तियां और 256 अभी स्ट्रेंट आप जैसे 2016 में आप करेंगे तो 10,48,586 जो है रो और 16,384 कॉलम हो गया है लेटेस्ट ऑप्रेटिंग सिस्टम में यह 2003 का है तो उपर से नीचे तक सभी पंक्तियों में संख्या 123 पंक्तियां कॉलम ABC to Z तक होती है यहां तक की पंक्तियां वहा कॉलम मिलते हैं उसे एक सेल करते हैं जैसे सामने के चित्र में दिखाए गए सेल को हम कहेंगे कि एवन सेल परतेक सेल में लिखे गए आंकड़ों या की गई गणना आए दूसरे सेल के आंकड़ों को पुर्णेता अलग करते हैं सब्सक्राइब करते हैं इंटरनेट पर हम घर बैटे दूर देशों में रहने वाले मित्रों रिष्टेदारों पत्र चारिया बात कर सकते हैं internet आप्सर के बीना हम internet परीकार नहीं कर सकते हैं इंटर्नेट ब्राजर होनी चाहिए और थजे और नवीन कंप्युटर में इंटर्नेट सब्टिय्य सिस्टम सब्टियर के साथ ही जोड़े जाते हैं इसे इंटर्नेट अपनी explorer भी करते हैं और अभी तो गूगल क्रॉम आ गया है बहुत ही फेमस है जो computer पर टेक्स चित्र एनिमेशन फिल्म संगीत आदी देखने या सुनने में मदद करता है explorer या browser की मदद से हम word वेब पेज पर नमीनतम जानकारी हासिल कर सकते हैं अब आईए student यह language के बारे में हम लोग जानेंगे कि language होता क्या है computer विज्ञान में निर्देश लिखने के लिए ऐसी भासा का प्रियोग किया जाता है जिसे computer समझ सके हमारी बोल चाल या लिखने की भासा की ही तरह computer की भासा भी व्यक्रन सब्दा वली के नियम होते हमारी आम बोल चाल की भासा का प्रियोग कंप्यूटर में नहीं किया जा सकता है क्योंकि वह दूध्री यानि गुमावदार होती हमारा language computer नहीं समझता है कंप्यूटर में परियुक्त भासा तारकिक बेहत सरल और सीधी होनी चाहिए क्योंकि computer में तर्ग करने की समर्थ नहीं होती है computer की भासाएं तीन तरह की होती है के करब में लिखे जाते हैं इन्हें computer स्वता ही समझते हैं हम लोगों की वसकी बात नहीं है परन्तु इस भासा में प्रोग्राम लिखना एबम कठीन का रहे है इसमें समय भी यादिक लगता है क्योंकि एक-एक बीट को ध्यान से निर्देशों में डालना पड़ता है मसीन कि यह याद रखेगा अमिर की गनितग ग्रेश मूरे हुपर ने असंबली भासा का विक्सित कर दिया कि गरिद्ध करते हैं ऐसंबली भासा के दौराथा में बिच्छी याद रिखियो असम्बली भासा के वल एक विसे प्रकार की CPU, चीप या माइक्रो प्रोसेसर में ही लगाई जा सकती है प्रोग्रामर जब भी नई मशीन पर काम करते थे तो उन्हें नए सीरे से सम्बली भासा और प्रोग्रामिंग की विदी सीखनी पड़ती थी यह मातर समय और सरम की बरबादी थी इसलिए एक ऐसी भासा की खोज की गई, हर कंप्यूटर मसीनों पर एक समान रूप से कार कर सके, इस परकार उचेस्त्रिय भासा हों का भी विकास हुआ तो उचस्त्रिय भासा क्या है? उचस्त्रिय भासा में अंग्रेजी के अनेक सब्द जैसे list, print, open आदी प्रियोग किया जाते हैं समान अंग्री भासा के सब्द होने के कारें इन्हें कीबोर्ड द्वारा computer में input किया जाता है उचस्त्रिय भासा यानि interactive भासाई जैसी होती है जो प्रियोग करता हुआ computer के मद संबादर स्थापित करती है या दुर्भाशी अधारित, interpreter-based भासाई होती है source code उचस्त्रिय भासा में लिखा जाता है जिसकी machine भासा में अनुवाद करने पर ही computer समझ पाते हैं computer में पहले से उपलब्द एक translator program इन निर्देशों को मशीनी भासा में बदलता है जिसे computer सरलता से समझ सके या translator program दो प्रकार के होते हैं interpreter और compiler तो interpreter और compiler ये उचस्त्रिय भासा में लिखने के निर्देशों की machine भासा को बदलता है और language software हमें machine के साथ कार करने के सुधा प्रदान करते हैं निर्देशों वा डाटा करने सर प्रोग्राम कंप्यूटर में परियुक्त की जाने वाली भासा का चुना करता है जैसे हाई language में यह सब बहुत ही फ्रेमास है स्टुडेंट सी पलस पलस जावा फॉक्स प्रो है न उसके बाद फॉक्स बेस बेसीक अभी तो और भी जावा हो गया है स्टुडेंट उसके बाद सब्सक्राइब यह सब सारे लेंग्वेज आ चुके हैं बहुत ही फ्रेमास है तो कुछ अच्टरिय भाषा है जो बहुत सरल है वह अधिकतर प्रोग्राम में लिखने की परियोग की जाती है उसके बाद है लेंग्वेज प्रोशेशर हम कंप्यूटर कंपाइलर और इंटर सब्सक्राइब प्रोग्राम में लिखा प्रोग्राम पहले चरण में एक मद्याष्ट भासा में बदल जाता है जो कोई भी याद रखिएगा compiler पूरे प्रोग्राम का अनुवाद एक साथ कर देता है यानि जो भी आप प्रोग्राम एक बार टाइप करेंगे लिखेंगे उसको एक बार में यह compile कर देगा चेक कर देगा कि कहां आपका spelling गलत है या नहीं है परंतु interpreter में ऐसा खासियत नहीं है यह वन वाई वन पंक्ती वगर चेक करते वे जाता है यह भासा कंप्यूटर समझ लेता हूँ और इनके दियेगे निर्दिश होंगा निशार कारी करता हूँ कि अब हैं मल्टी मीडिया शॉप्टेर मल्टी मीडिया संचार का एक ससक्त और प्रभाव साली माधिया में मल्टी मीडिया श्रवन वद्रिश प्रस्तिकरन से जूड़े होने के कारण प्रोग्राम को मनुरंजर मनाता है मल्टी मीडिया के सॉप्टेर अलग परकार के होते मुल्टी मिडिया सॉफ्टर का प्रोग्राम टेक्स लिखने चीतर बनाने सजीव चीतर बनाने संगीत सुनने फिल्म देखने आधी में किया जाते पावर पॉइंट यह जो देख रहें मुल्टी मिडिया का एक ससक्त सॉफ्टर है जिस पर बिभीन स्लाइटों की मदद से अन यह सब भी हमारे पावर पॉइंट जैसे ही यह सब मुल्टी मिडिया सॉफ्टर है कि स्ट्रेंट यह मेमोरी बैट्स यह पढ़ देते हैं सुचना वह निर्देसों का वह समुझ जिस पर कंप्यूटर कार करता है सॉफ्टर कालाता है सॉफ्टर दो परकार के होते सिस्टम स अप्लिकेशन सॉफ्टर वर्ट प्रोसेशिंग डाटाबेस मनेजमेंट स्पैर्ट शेट अकॉंटिंग सॉफ्टर आधी अप्लिकेशन सॉफ्टर है लैंग्विच प्रोसेशर वूच्छ त्री भासा में लिखे गए प्रोग्राम को मशिनी कॉर्ड में बदल देता है और हमारे WhatsApp नमबर पर सेंड किजिए यह हमारा WhatsApp नमबर सेंड हो रहा है देख रहा है फ्लैस कर रहा है इसमें टिपन्नी भी लिखना है फिलिन दा ब्लैंक से वह भी बढ़ना है और मैचिंग भी है आई हॉप इस्टुएंट यह आपको वीडियो हमारा बहुत ही बहुत अच्छा लगा होगा आई हॉप आपसे उम्मीद करते हैं कि यह इसका अंसर आप बना के बेजे और अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें स्टुएंट और जो भी आपको डाउट लगे कोई भी कोशन्स पूछना हो सी इस्टूटबल जिरो 390793 नंबर पे भी आप कॉल करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं चलिए स्टुएंट फिर हम आपके लिए लेकर के आएंगे एक अच्छा से वीडियो और एक बाद आप लोगों से उम्मीद करते हैं कि इसको आप अपने कॉपी में लिखे और याद करें चलिए मिलते हैं फिर से एक अच्छा वीडियो लेकर के आएंगे आपके लिए ओके धन्यवाद थैंक्यू बाबाए